नमस्कार, आप देख रहे हैं Big Fight Live, आपके साथ मैं हूँ श्वेता मिश्रा अवस्थी। एक देश एक चुनाव तो फिर एक राज्य एक चुनाव क्यों नहीं? केंद्र की मोदी सरकार One Nation One Election को लेकर गंभीर है, तो वहीं राजस्थान में भजनलाल सरकार ने एक राज्य एक चुनाव की तरफ कदम बढ़ा दिए हैं। इससे न केवल बार बार चुनाव कराने में होने वाले खर्च में कमी आएगी, बल्कि विकास कार्य भी नहीं रुकेंगे। One State One Election के मुद्दे पर विपक्ष का कहना है कि यह सरकार नहीं कर सकती है। सवाल यही है कि अगर सरकार ने ठान लिया है तो एक साथ चुनाव क्यों नहीं हो सकते हैं? एक साथ चुनाव कराने से किसको परेशानी है और इससे किसे फायदा और किसका नुकसान है? हाँ, ये जरूर हो सकता है कि इस मुद्दे पर राजनीति हो सकती है, क्योंकि इस साल पाँच नगर निगम, सोलह नगर परिषद और अट्ठाईस नगर पालिकाओं का कार्यकाल पूरा हो रहा है। लिहाजा 2025 में एक साथ चुनाव होंगे। आज बात इसी खास मुद्दे पर।
2025 में पूरे राज्य के चुनाव एक साथ कराने का प्रयास।
और चलो इस खास मुद्दे पर चर्चा के लिए खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले उनसे रूबरू करा देते हैं आपको। हमारे साथ प्रताप राव जी हैं, बीजेपी प्रवक्ता है। बहुत स्वागत है प्रताप जी आपका। चर्चा में स्वर्णिम चतुर्वेदी जी भी शामिल हुए, पीसीसी महासचिव है। स्वर्णिम जी आपका बहुत स्वागत है। साथ ही ओम प्रकाश गुप्ता जी हमारे साथ हैं, पूर्व अधिकारी हैं नगर सेवा से। बहुत स्वागत है ओम प्रकाश जी आपका। और राजनीतिक विश्लेषक महेश शर्मा जी भी कुछ देर में हमारे साथ जुड़ेंगे। अहम मुद्दा है और चलिए शुरुआत करते हैं प्रताप राव जी आपसे ही। One Nation One Election, अगर उस पर बात करेंगे तो दायरा बढ़ जाएगा। हम बात One State One Election की करेंगे, क्योंकि इसी को लेकर बयानबाजी का दौर भी जारी है और इसके फेवर में और इसके विरोध में भी बातें हो रही हैं। सरकार इसे लेकर मंथन कर रही है, इस पर कदम बढ़ाए जा रहे हैं, नोटिफिकेशन भी जल्द जारी होगा। सबसे मुख्य उद्देश्य क्या है One State One Election को लेकर? सरकार को ये क्यों जरूरी लगता है और कब तक उम्मीद की जाए कि इस पर काम जो कहा जा रहा है वो होगा?
श्वेता देखिए, जब One Nation One Election की बात आई तो कुछ बातें ऐसी थी कि सबसे पहले तो ये था कि बार बार आचार संहिताओं के चलते सरकार अपना काम नहीं कर पाती है।
हम्म।
दूसरा, खर्चा बहुत होता है, पार्टी अपना पूरा समय पाँच साल में ज़्यादातर समय केवल चुनावों में बिता देती है।
हम्म। हम्म।
तो ये One Nation One Election की ये जो एक विचार के बारे में सोचा गया तो उसकी एक रिपोर्ट बनी।
हम्म।
उस रिपोर्ट के दो पार्ट थे। एक पार्ट था जिसमें लोकसभा विधानसभा के चुनाव और उसी दौरान तीन महीने के समय के अंतराल में ही दूसरा जो वो था उसमें जो स्टेट के पंचायतों के और नगर निकायों के चुनाव हो जाएँ, यानी कि तीन महीने के अंदर उसमें एक सजेशन दिया गया कि सारे के सारे जो मेजर चुनाव हैं जिसमें आम जनता सीधे तौर पे सम्मिलित होती है, उन चुनावों को जिसमें आचार संहिता लगानी पड़ती है, उन चुनावों को संपन्न करा लिया जाए विद इन थ्री मंथ्स और फोर मंथ्स, ऐसा एक सजेशन आया।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो कल जब ये बात, आज जब ये बात आ रही है तो इसमें जो ये दूसरा पार्ट है, देखिए वन नेशन One Election की थ्योरी में जाने से पहले One State One Election की ओर हमें आगे जाना पड़ेगा। हमें पंचायत और नगर पालिकाओं के चुनावों को भी एक साथ कराने की तैयारी करनी होगी, हमें इसकी क्षमता पानी होगी।
हम्म।
अभी राजस्थान में राजस्थान में अपनी सुविधा के अनुसार गहलोत सरकार ने जब मन में आए चुनाव कराए, तो उसके कारण जो चुनाव हैं वो नगर निकायों के भी दो तीन पार्ट में हो गए।
हम्म हम्म।
देखिए ये उनकी गलती भी नहीं है क्योंकि ये आगे से भी चली आ रही थी, कुछ उनकी मानसिकता भी थी, लेकिन हमें कहीं ना कहीं सुधार की ओर बढ़ना पड़ेगा।
ठीक है। ठीक है।
इसलिए भारतीय जनता पार्टी की भजनलाल सरकार अब ये चाहती है कि इस सुधार में सबसे पहले राजस्थान कदम उठाए और ऐसा करते हुए सबसे पहले नगर निकायों के चुनावों को एक किया जाए और आने वाले समय में नगर निकाय और पंचायत के चुनाव भी धीरे धीरे एक साथ होंगे, जिससे जो आचार संहिता का जो समय है वो व्यर्थ नहीं जाए, वो ज्यादा नहीं बढ़े।
हम्म हम्म। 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 ठीक। एक साथ होंगे, ठीक है। हम्म हम्म। ठीक है प्रताप जी, जब बदलाव की बात होती है तो उसे कहीं से तो शुरू हो करना ही पड़ेगा, कहीं से तो शुरुआत होगी।
जी जी।
और इस कड़ी इस लिहाज से देखा जाए या फिर फायदे के तौर पर आपने बताया कि इससे फायदे क्या क्या है। स्वर्णिम जी हमारे साथ है। स्वर्णिम जी, अब देखिए, एक तरफ तो कांग्रेस से भी कहा जा रहा है कि सरकार ये नहीं कर सकती है, दूसरी तरफ इसका विरोध भी कहीं ना कहीं हो रहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। वजह क्या है उसकी? क्योंकि फायदे तो बहुत हैं, हमेशा हम चुनावी मोड में रहते हैं, दूसरे काम इससे प्रभावित होते हैं, एक साथ चुनाव होंगे, खत्म होंगे और उसके बाद हर कोई काम पर फोकस करेगा, विकास पर फोकस करेगा, तो उसमें बुराई क्या है?
देखिए, प्रशासनिक डिसेंट्रलाइजेशन के लिए जो सरकार का डिसेंट्रलाइजेशन है उसके लिए नगर निकाय बने हैं और नगर निकायों पे जो भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान राजस्थान सरकार है जो जनाधार खो चुकी है केवल प्रशास प्रशासक लगा करके, और आज उस पर राज करना चाहते हैं क्योंकि चुनाव जीतने वाले नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप बताइए, पांच नगर निगम, अट्ठाईस पालिका, सोलह परिषद के इस साल चुनाव होना है, वो चुनाव नहीं होंगे।
हम्म।
आप प्रशासक लगा करके उसको अगले साल तक ले जाने की बात आज कह रही है, आज कह रहे हैं कि अगले साल ले जाएंगे। और आप किस प्रकार कैसे जो इक्यानवे जो नगर निकाय होंगे आगे, उनका आप कट शॉर्ट कर देंगे उनका टर्म, उनको आप पहले कैसे भंग कर देंगे, ये अलग बात है।
हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज का मुद्दा यह है कि जनाधार खोने के कारण ये प्रशासन लगाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ी बात यह है कि मंत्री जी का मैंने बयान देखा, उन्होंने कहा कि सीमा विस्तार के बाद वार्डों का पुनर्गठन होगा। अरे आप बताइए, सारी सीमाएं जो राजस्व सीमाएं हमारे ग्राम की, पंचायतों की, वार्डों की, निकायों की, जिलों की, वो तो सारी सीज हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो सारी सीज की है केंद्र सरकार ने, क्योंकि अभी जनगणना होनी है और उसके चलते मुख्यमंत्री जी ने अमित शाह जी को पत्र लिखा है और वो पत्र की प्रति ये है जो वो सीमा खोलने के लिए गुजारिश कर रहे हैं, क्या इनको इजाजत मिल गई है जो इस तरह का बयान दे रहे हैं कि हम अगले साल करा लेंगे और सीमा ज्ञान करा लेंगे, सीमाएं बढ़ा लेंगे, विस्तार कर लेंगे?
हम्म। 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 हम्म।
ये किस किस आधार पर कह रहे हैं मंत्री जी, मैं ये जानना चाहता हूं, क्योंकि अभी तक तो गृह मंत्री जी ने किसी को इजाजत नहीं दी है, क्योंकि पूरे देश भर के देश भर के राज्य जो है वहां पे जहां जहां चुनाव होने वो ये सीमाएं खोलने की बात कह रहे हैं और सीमा खोल नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे जनगणना होनी है। और ये आप देखिए पत्र भी क्या कहता है कि अतः राजस्थान प्रदेश के जिलों, तहसीलों, कस्बों, पंचायत समितियों, ग्राम पंचायतों, जिला परिषदों एवं
बिल्कुल इस पर इस पर बात करेंगे स्वर्णिम जी, बिल्कुल।